कि हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के केमिरेंट मंत्री उम्परकास राजबर जी है और यह सुवासपा जो सुहल दो भारते समाज पार्टी उसके राश्ट्रेट दक्स भी हैं जो मुझूदा समय में जो राजनितिक हल्चल है उत्तर प्रदेश को ले करके हम उन तवालों पर आप से जवाब चाहेंगे मंत्री जी तमाम चीजें आप भी सरकार पर सवाल खड़े करते हैं उधर अब संग्रन के तरफ से भी आप पर एक तरह से हमला होने लगा कि सरकार में हैं तो उन्हें इस परकार की बात नहीं करनी चीज़ें क्या है यह देखे हमारी सुरूस यादत हम सच बात बोलते हैं सच थोड़ा कड़वा भी होता है और पसंद कम लोग करते हैं अगर हम उधारन बतावें तो सैकड़ो उधारन है 21 महिने में हम दो तेन उधारन दे रहे हैं कि एक सुप्रीम कोट ने फैंसला दिया था कि यसी स्टी एक्ट पर की कि मुकदमा पंजी की थो जांच के बाद जो दोसिय उसके खिलाब करवाई नेर्दोस के खिलाब करवाई नौ भारती जनता पार्ट्री के अंदरे में सरकार में है कैबिनेट से उस फैंसले को बदल दिया जब कैबिनेट ने उस फैंसले को बदल दिया तो कौन सी आफ़त आ गई थी बदल दिया जागड़ा एक आदमी दो आदमी से होता है घर में कोई महला भोजन बना रही है घर में अंदर है कोई विद्याले में बच्चा है कोई बंबई दिल्ली कलकत्ता मदरास है नो तो निर्दोस लोगों को फसाने की साजिस है अब ये बात कहना लोग खतें बीरूद करते हैं जाके पर फटे बेवाई सोही जाने पीर पर है जिस परिवार के ऊपर जगड़ा एक आदमी सोहता है आठ आदमी ऐसी ऐस्टी में फसा दिया जाते हैं उस परिवार से पूचे तो लोग खतें बीरूद है आज जैसे मुगल सराय स्टेशन का नाम बदला गया है इस्टेशन का नाम बदलने से तो ट्रेन सही समय पर नहीं हुए ट्रेन की जो दुर्व्यवस्था है उसको ठीक करने की जरूरत है जिले का नाम बदल दलने से जिले का तो विकास नहीं हो जाएगा जिले में जो सडकें खराब हैं जो व्यवस्था जिले में खराब है उसको ठीक करने की जुरूर है अब इसको कहिए तो कहते हैं भी रोद बोलते हैं कि अब हम जैसे 27 पर्षेंट आदक्षण कि मानी राजना सिंग जी मुख्यमंत्री थे यूपी में तो उन्होंने सामाजिक ने समिती बनाई सामाजिक ने समिती ने रिपोर्ट दिया पिछड़ा आति पिछड़ा सरवाधिक पिछड़ा तीन कटेगरी बनाके सबको हिस्सा दिया जाए उस रिपोर्ट को लागू करने के लिए भारती जनता पार्टी ने हमसे वादा किया बीस मार्च को मानी अमिसाह जी दिली में हमसे बात करके कहें 11 अप्रेल को लखनव में मुख्यमंत्रे जी थे मैं था महनत पांडे जी थे राणा आजीत प्रताप सिंग थे और मानी अमिसाह जी पांच लोगों के बीच में यताय हुआ कि छे महिना पहले हम लागू करेंग अब तो कुल गिंती से 10 अचुनाव के बचे हुए हैं आप करेंगे अब उस बात को कह रहे है तो संगठन को बुरा लग रहा है पांडी को बुरा लग रहा है ये सरकार में रहा है कि सरकार मेन रहे करけं भाई जो मुख्यमंत्री जी सदर में बोला है उन्होंने कि हम विभाजन करेंगे, पिछडी जाती कि आरक्षण में विभाजन करेंगे, तो यह कब करेंगे, चुनाओ भीजाने के बाद के पहले करेंगे.